ये मछली हवा, जमीन और पानी सब जगह रह सकती है। जब इस मछली के पीछे कोई बड़ी मछली या जानवर पड़ जाती है या इसे खतरा महसूस होता है तो यह हवा में उड़ने लगती है। उड़ने के लिए ये मछली पहले पानी में तेजी से तैरती है और स्पीड बढ़ाने के बाद लगभग सात मीटर तक ऊंची उड़ सकती है और एक बार के उड़ान में लगभग दो सौ मीटर तक की सफर तय कर सकती है।